दोस्तों, आजकल का जो हमारा लाइफस्टाइल है उसकी वजह से heart attack जैसी प्रॉब्लम्स, कार्डियोवैस्कुलर डिजीजेज जो कि अलग-अलग फॉर्म्स में होती हैं, वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं। कार्डियक प्रॉब्लम्स को पैदा होने के लिए सबसे मेन चीज़ जो होती है वो होती है plaque फॉर्मेशन। देखिए, हमारी जो arteries होती हैं उनके अंदर कई बार इन्फ्लेमेशन की वजह से या फिर किसी इंजरी की वजह से एक plaque बन जाता है। अब ये plaque बनता क्यों है? क्योंकि जब वहाँ पर इन्फ्लेमेशन होता है या कोई इंजरी होती है तो cholesterol और कैल्शियम और वाइट ब्लड सेल्स जो हैं वो उस जगह पर आकर जमा होनी शुरू हो जाती हैं, एक्युमुलेट होनी शुरू हो जाती हैं। Over the period of time ये जो एक्युमुलेशन था ये बढ़ता चला जाता है, बढ़ता चला जाता है और एक plaque की शक्ल ले लेता है, एक थक्के की शक्ल ले लेता है और उसकी वजह से उस आर्टरी के अंदर जो ब्लड का फ्लो है वो पूरा नहीं हो पाता है, वो बाधित हो जाता है, रेस्ट्रिक्ट हो जाता है। अगर ये जो plaque है ये हमारे ब्रेन में बन जाता है तो उसकी वजह से जो प्रॉब्लम होती है उसको stroke बोल देते हैं। अगर ये प्रॉब्लम हमारे हार्ट में होती है तो हम उसको heart attack बोल देते हैं और अगर ये प्रॉब्लम हमारे लंग्स में होती है तो उसको हम बोल देते हैं pulmonary embolism. तीनों जगह पे प्रॉब्लम सेम ही होती है, एटियोलॉजी सेम ही होती है, सिर्फ नाम अलग-अलग होता है। तो दोस्तों, अगर हम इस तरह की प्रॉब्लम से अपने आप को बचाना चाहते हैं तो उसका सबसे अच्छा तरीका ये है कि हम कुछ ना कुछ ऐसा करें जिससे हमारी जो arteries हैं वो साफ़ होती रहें, उनके अंदर जो प्लैकिंग हो रही है over the period of time वो क्लियर होती रहे, जो cholesterol जम जाता है वो साफ़ होता रहे और उसकी वजह से हम प्लैकिंग से, heart attack से, stroke जैसी बीमारियों से बच सकें। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम इसी के बारे में बात करेंगे, जहां मैं आपको बताऊंगा एक ऐसी ड्रिंक जो कि आप अपने घर में ही बहुत आसानी के साथ बना सकते हैं और ये आपको arteries को क्लीन करने में, unclog करने में और उसका जो हेल्थ है आपकी arteries की उनको इम्प्रूव करने में बहुत ज़्यादा मदद करेगी। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम है डॉक्टर सलीम और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Healthy Hamesha। दोस्तों, जैसा कि मैं आप लोगों से हमेशा ही कहता हूं कि कोई भी हर्बल सप्लीमेंट इस्तेमाल करने से पहले या कोई भी घरेलू नुस्खा इस्तेमाल करने से पहले आपको ये मेक श्योर कर लेना चाहिए कि आपके अंदर कोई रिस्क फैक्टर तो नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको हाल फिलहाल में कोई heart attack हो चुका है या आपको चेस्ट पेन रहता है या चलने फिरने से आपका सांस फूलता है या घबराहट होती है या चक्कर आते हैं या ठंडे ठंडे पसीने आपको आते हैं, तो ऐसे केसेस में आपको सबसे पहले अपने डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और उसके कंसल्टेशन के हिसाब से जो भी मेडिसिन्स आपको वो सजेस्ट करते हैं वो आपको लेनी चाहिए। इसके साथ साथ अगर आप कोई ब्लड थिनिंग मेडिसिन्स ले रहे हैं यानी खून को पतला करने वाली दवाइयाँ ले रहे हैं तो उस केस में भी आपको मेक श्योर करना चाहिए कि पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर लें। तो चलिए दोस्तों, ये तो हो गई एक जनरल सी एडवाइस आप लोगों को मेरी तरफ से। अब देखते हैं कि इस ड्रिंक को कैसे कैसे हमें बनाना है और इसमें क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स हम लोगों ने यूज़ किए हैं।
इस ड्रिंक को बनाने के लिए दोस्तों हमने यूज़ किए हैं सात इंग्रेडिएंट्स। सबसे पहला इंग्रेडिएंट जो इसमें हमने यूज़ करा है वो है एप्पल। एप्पल जो होता है दोस्तों, इसके अंदर बहुत ज़्यादा पॉलीफिनोल्स पाए जाते हैं और ये पॉलीफिनोल्स जो होते हैं ये हमारी arteries के अंदर जो होने वाली हार्डनिंग है, जिसको एथेरोस्क्लेरोसिस बोलते हैं, उसको करीब 40 परसेंट तक कम कर देता है। इसके साथ साथ हमारी बॉडी के अंदर जो ऑक्सीडाइज्ड एलडीएल होता है, जो कि हमारी arteries की वॉल्स में चिपक जाता है, उसको कम करने का भी काम करता है ये एप्पल। दूसरी चीज़ हम इसमें यूज़ कर रहे हैं गार्लिक। गार्लिक के बारे में बहुत सारी रिसर्चेस हो चुकी हैं जिससे ये बात पता चली है कि गार्लिक जो है हमारी arteries के अंदर जो plaque buildup होता है उसको क्लियर करने का काम करता है, उसको प्रिवेंट करने का काम भी करता है। इसके साथ साथ हमारी बॉडी के अंदर जो प्लेटलेट्स का एग्रीगेशन है उसको भी कम कर देता है, यानी क्लॉट फॉर्मेशन होने का जो चांस है वो कम हो जाता है। ब्लड की क्लॉटिंग पावर जो है वो कम हो जाती है गार्लिक की वजह से। गार्लिक जो है दोस्तों ये हमारी बॉडी के अंदर टोटल cholesterol को और एलडीएल cholesterol को कम करने का काम करता है और इसके साथ इनके ऑक्सीडेशन को भी कम कर देता है। गार्लिक हमारे ब्लड वेसल्स को डायलेट करने का भी काम करता है और ब्लड प्रेशर को भी कम करता है। तीसरी चीज़ जो हम इसमें यूज़ कर रहे हैं वो है टर्मरिक यानी कि हल्दी। टर्मरिक का जो मेन कॉन्स्टिट्यूएंट होता है जो कि इसको सारी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज प्रोवाइड करता है वो होता है करक्यूमिन। और करक्यूमिन जो है ये एक बहुत ही बढ़िया एंटीऑक्सीडेंट होता है। ये एंटी इन्फ्लामेटरी भी होता है और बॉडी के अंदर जो इन्फ्लामेशन होता है, जो ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस होती है, उसको भी कम करने का काम करता है। करक्यूमिन की वजह से हमारी बॉडी के अंदर जो स्टोर्ड फैट होता है वो भी डिसॉल्व होता है और ओबेसिटी यानी मोटापे जैसी प्रॉब्लम्स हैं वो भी कम होती हैं। इसके साथ साथ टर्मरिक जो है दोस्तों ये हमारी ब्लड वेसल्स को रिलैक्स करता है और ये भी बीपी कम करने का काम करता है। चौथी चीज़ जो इसमें हम यूज़ कर रहे हैं वो है ऑलिव ऑयल। ऑलिव ऑयल के अंदर मोनो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स और पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स पाए जाते हैं और ये दोनों ही चीज़ें जो हैं आपकी बॉडी के अंदर cholesterol प्रोफाइल को इम्प्रूव करते हैं, यानी एलडीएल को तो कम करते हैं और एचडीएल को बढ़ाने का काम करते हैं। पांचवी चीज़ इसमें हम यूज़ कर रहे हैं ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च। काली मिर्च जो होती है ये एंटीऑक्सीडेंट होती है। इसके अंदर एक चीज़ पाई जाती है पेपरिन, और ये पेपरिन जो है ये फ्री रेडिकल्स डैमेज को कम कर देता है। और पेपरिन जो है ये हमारी बॉडी के अंदर करक्यूमिन को यानी हल्दी का जो एक्टिव इंग्रेडिएंट होता है उसके एब्जॉर्प्शन को भी बढ़ा देता है। छठी चीज़ जो इसमें हम यूज़ कर रहे हैं दोस्तों वो है लाल मिर्च यानी कि काइन पेपर। और ये काइन पेपर जो है ये एक बहुत बढ़िया चीज़ है आपके ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करने के लिए। इसके साथ साथ ही हमारी बॉडी के अंदर जो ब्लड वेसल्स होती हैं उनकी स्ट्रेंथनिंग के लिए भी काम आती हैं और plaque फॉर्मेशन को कम करती है। इसके साथ साथ ब्लड वेसल्स को डायलेट भी करती है और बीपी को भी कम करने का काम करती है। लास्ट चीज़ जो इसमें हम यूज़ कर रहे हैं वो है लेमन यानी कि नींबू।
लेमन जो होते हैं ये हमारे ब्लड को क्लींस करते हैं और लिवर को डिटॉक्सीफाई करने का काम करते हैं। इसके साथ साथ बॉडी के अंदर अल्कलिनिटी को बढ़ा देते हैं। कोलेस्ट्रॉल को कम करने का काम भी लेमन करता है और हमारी जो ओवरऑल कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ है उसको इम्प्रूव करने का काम करता है। लेमन के अंदर जो मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो बेसिकली इसके अंदर पाए जाने वाले विटामिन सी और फ्लेवोनॉइड्स की वजह से होती है। इस ड्रिंक को बनाने के लिए आपको चाहिए दोस्तों आधा कप पानी, एक एप्पल आप ले लीजिए और उस एप्पल को आप कट कर लीजिए छोटे छोटे पीसेस में। एप्पल का छिलका आपको नहीं उतारना है क्योंकि इसका छिलका जो है वही मेन मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ रखता है। इसके साथ साथ आपको चाहिए एक टीस्पून ऑलिव ऑयल, दो चुटकी या एक चुटकी अपने हिसाब से आप ले लीजिए काली मिर्च पाउडर, एक या दो आप ले लीजिए सूखी हुई लाल मिर्च, एक क्लोव आपको लेनी है गार्लिक की, आधा नींबू आपको लेना है उसका रस निकाल लीजिए और इसके साथ साथ आपको चाहिए एक छोटा टुकड़ा हल्दी का, करीब एक इंच के आसपास आप हल्दी का टुकड़ा ले सकते हैं। इन सभी चीज़ों को आपको क्या करना है, एक ब्लेंडर के अंदर डाल देना है, यानी ये पानी भी और सारे इंग्रेडिएंट्स भी एक जगह आप डाल दीजिए एक ब्लेंडर के अंदर और उसको आप ब्लेंड करिए। पाँच से दस मिनट आप ब्लेंड करिए। जब ये सारी चीज़ें अच्छी तरह से ब्लेंड हो जाएंगी तो उसको आप एक ग्लास के अंदर डाल दीजिए और इसको आपको लेना है सुबह के नंबर में। सुबह नाश्ता करने से पहले भी आप इसको ले सकते हैं, यानी खाली पेट भी ले सकते हैं और नाश्ता करने के बाद भी ले सकते हैं, उससे कोई बड़ा फर्क नहीं पड़ता है। दिन में कम से कम एक टाइम आपको इसको लेना है। सात दिन तक कम से कम इसको आप लीजिए। सात दिन के बाद आप दो से तीन दिन का गैप करिए और उसके बाद अगेन सात या दस दिन तक इसको आप इस्तेमाल करिए। ये एक बहुत ही वंडरफुल रेमेडी है जो कि आप अपने घर में ही बना सकते हैं और इसमें जो इंग्रेडिएंट्स हैं दोस्तों, ये सब के सब इंग्रेडिएंट्स आपस में मिलके आपको इतना अच्छा सिनर्जिस्टिक इफेक्ट देते हैं कि आपकी आर्टरीज के अंदर जो प्लैकिंग है वो बिल्कुल साफ हो जाती है। तो अगर आप भी अपनी आर्टरीज को क्लियर करना चाहते हैं, अनक्लॉग करना चाहते हैं और प्लैकिंग वगैरह को कम करना चाहते हैं, अपने हार्ट प्रॉब्लम्स के रिस्क को कम करना चाहते हैं, तो इस ड्रिंक को आपको रेगुलर ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। इसको दोस्तों आपको जैसा कि मैंने बताया सात से दस दिन तक इस्तेमाल करना है एक बार में और उसके बाद दो से तीन दिन का गैप करना है। इस साइकिल को आप दो महीना, तीन महीना, छः महीना, एक साल तक भी आराम से चला सकते हैं। कोई ऐसा इसका अपर लिमिट नहीं है कि आपको इतने दिन यूज़ करना है उसके बाद इसको यूज़ नहीं करना है, क्योंकि पूरी तरह से नेचुरल है और किसी भी चीज़ का जो इसमें इस्तेमाल की गई है कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। दोस्तों मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इस ड्रिंक को बनाकर आप ट्राई ज़रूर करेंगे। I am sure कि ये ड्रिंक आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देगी आपकी आर्टरीज को क्लीन करने के लिए। अगर आपके मन में इस चीज़ से रिलेटेड कोई सवाल है या आप कुछ और मुझसे जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं, या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ डायरेक्ट डीएम करके भी आप मुझसे अपना सवाल पूछ सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम आईडी इस टाइम आपकी स्क्रीन के ऊपर शो हो रहा है। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। अगर यहाँ तक वीडियो देख ली है और अच्छी लगी है तो इसे एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं और पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए।
मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूं इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा आपसे इसी चैनल पर एक बढ़िया सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.